जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SP classes में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए मध्य प्रदेश का मध्यकालीन इतिहास। मध्य प्रदेश का मध्यकालीन इतिहास से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर यहाँ पर लाए हैं, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और ज़्यादा से ज़्यादा आपको वीडियो को लाइक करना है। पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ें। टेलीग्राम ऐप में आप सर्च करें आईएएस स्टडी ट्रिक, यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो वीडियो बनाते हैं उसकी जो पीडीएफ फाइल होती है वह हम टेलीग्राम ग्रुप में आपके लिए उपलब्ध कर देते हैं, तो आप टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें। तो चलिए देखते हैं आज का जो अपना फर्स्ट क्वेश्चन है कि खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिरों का निर्माण किस वंश के शासकों ने कराया था। तो जो खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिर हैं इनका निर्माण किस वंश के शासकों ने करवाया था? तो आपका आंसर है चंदेल वंश। विकल्प नंबर दो यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी राजा भोज की कृति नहीं है। अगर आपसे आंसर बनता है तो आप कमेंट में जरूर बताएं। क्वेश्चन नंबर दो कि निम्न में से कौन सी राजा भोज की कृति नहीं है? तो आपका राइट आंसर होगा क्या है? चरक संहिता। चरक संहिता आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। विकल्प नंबर तीन कि निम्नलिखित में से कौन सी राजा भोज की कृति नहीं है, तो वह है चरक संहिता। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे खजुराहो निम्न में से किस वंश की राजधानी थी? तो किस वंश की राजधानी थी खजुराहो? खजुराहो बताना है, यह किस वंश की राजधानी थी? परमार, कलचुरी, चंदेल या बुंदेल? तो राइट आंसर क्या होगा? चंदेल। चंदेल आपका राइट आंसर होगा। चंदेल की खजुराहो किस वंश की राजधानी थी? तो चंदेल, और जो खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिर हैं उनका निर्माण भी चंदे चंदेल वंश ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है कि गौड़ वंश राजवंश का सबसे प्रसिद्ध शासक कौन था? गौड़ राजवंश का सबसे प्रसिद्ध शासक बताना है तय कौन है? तो इसका राइट आंसर विजय शाह है, संग्राम शाह है, नरेश शाह है या इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? संग्राम शाह है। संग्राम शाह यानी कि विकल्प नंबर दो राइट आंसर होगा आपका यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा राजवंश मध्य प्रदेश से संबंध है? तो कौन सा है बताइए? प्रतिहार, काकतीय, कलचुरी या चालुक्य? तो राइट आंसर है आपका कलचुरी। कलचुरी आपका यहाँ पर जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि ग्वालियर के प्रसिद्ध सास बहू मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो किसने कराया था? जो ग्वालियर में प्रसिद्ध मंदिर है कौन सा? सास बहू मंदिर है जो, इसका निर्माण किसने करवाया था?
तो इसका निर्माण है किसने करवाया था? मानसिंह तोमर। मानसिंह तोमर आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर दो। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि परमार कहाँ का शासक राजवंश था? तो परमार कहाँ का शासक राजवंश था? कलिंग, मध्य प्रदेश, बंगाल या आंध्र प्रदेश? तो आपका राइट आंसर होगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश आपका यहाँ पर विकल्प नंबर दो जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि मंगल ग्रह जन्म से संबंधित स्थल जहाँ मंगलनाथ का मंदिर बना हुआ है कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है? संदीपनी आश्रम के पास उज्जैन, नासिक, ग्वालियर किले के पास या वाराणसी? राइट आंसर आपका संदीपनी आश्रम के पास उज्जैन आपका जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि नरवर किला किसकी प्रणय कथाओं के कारण चर्चाओं में रहा है? तो क्या होगा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर नौ की जो नरवर किला है किसकी प्रणय कथाओं के कारण चर्चाओं में रहा है? तो आपका आंसर होगा नल दमयंती। नम नल दमयंती आपका विकल्प नंबर तीन यहाँ पर जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि कौन सा किला जवाहर कुंड, हवा महल, नौखंडा महल तथा खूनी दरवाजा के नाम से नाम के लिए प्रसिद्ध है? तो कौन सा किला है भाई? कौन सा किला है? जवाहरखंड, हवा महल, नौखंडा महल और खूनी दरवाजा के नाम से प्रसिद्ध है। तो आपका आंसर होगा चंदेरी का किला। चंदेरी का किला जो ये अनेक नामों से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि अंतिम तोमर राजा विक्रमादित्य को हराकर किसने ग्वालियर पर अधिकार कर लिया था? तो वह कौन थे? अंतिम तोमर राजा कौन थे? विक्रमादित्य। तो इनको हराकर किसने ग्वालियर पर अधिकार कर लिया था? तो आपका राइट आंसर होगा इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा विकल्प नंबर दो। अगला क्वेश्चन है कि बुंदेला वंश के किस शासक ने जहांगीर के कहने पर अबुल फजल की हत्या की थी? तो छत्रसाल, वीर सिंह बुंदेला, हृदय शाह या मधुकर शाह? तो राइट आंसर होगा आपका वीर सिंह बुंदेला। आपका यहाँ पर विकल्प नंबर दो राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि बुंदेला वंश के किस शासक ने गढ़ा के समीप गंगा सागर जलाशय का निर्माण कराया था? तो बुंदेल वंश के किस शासक ने गढ़ा के समीप गंगा सागर जलाशय का निर्माण कराया था? तो राइट आंसर हृदय शाह। हृदय शाह आपका यहाँ पर विकल्प नंबर तीन जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि महेश्वर, जिसे महिष्मती भी कहा जाता है, निम्न में से किस नदी तट पर स्थित है? ताप्ती नदी, नर्मदा नदी, महानदी या बेतवा नदी?
तो महेश्वर, तो आपका राइट आंसर होगा नर्मदा नदी। नर्मदा नदी विकल्प नंबर दो यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि बघेल राजवंश के किस वीर ने चौसा के युद्ध में हुमायूं की सहायता की थी? तो किसने की थी? वीर मानसिंह, मधुकर शाह, राजा रामचंद्र या इनमें से कोई नहीं। तो बघेल राजवंश के किस वीर ने चौसा के युद्ध में हुमायूं की सहायता की? तो आपका राइट आंसर होगा वीर सिंह, वीर मानसिंह। वीर मानसिंह आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर एक। अगला क्वेश्चन है कि तिगवा कहाँ स्थित है? बताइए, तिगवा कहाँ पर स्थित है? मुरैना जिले में, भोपाल जिले में, जबलपुर जिले में या ग्वालियर जिले में? तिगवा तो यह कहाँ पर स्थित है? जबलपुर जिले में। जबलपुर जिला आपका विकल्प नंबर तीन राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि ग्वालियर के शासक माधोजी सिंधिया का निधन कब हुआ था? माधवजी सिंधिया का बताना है आपके लिए। माधव जी, यहाँ पर माधव है, तो ग्वालियर के शासक माधव जी सिंधिया का निधन कब हुआ था? माधो, माधो, माधो है माधो। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है उन सत्रह सौ चौरानबे। सत्रह सौ चौरानबे जो ग्वालियर के शासक कौन थे? माधोजी, माधोजी सिंधिया का निधन कब हुआ था? तो आपका आंसर होगा सत्रह सौ चौरानवे ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, महारानी कमला देवी किस राजवंश की शासिका थी? कमला देवी किस राजवंश की शासिका थी? शुंग, चंदेल या परमार या गौड़। तो आपका राइट आंसर जो यहाँ पर है वह है विकल्प नंबर चार, यानी कि गौड़ आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि चंदेरी के शासक मेदिनी राय पर निम्नलिखित किस मुगल ने आक्रमण किया था? तो वह कौन सा मुगल है? अकबर ने, बाबर ने, जहांगीर ने या औरंगजेब ने? राइट आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर है आपका बाबर ने। किसने? बाबर। आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर दो, बाबर। चंदेरी के शासक कौन थे? मेदिनी राय पर किस मुगल वंश ने आक्रमण किया था? तो आपका आंसर है बाबर। अगला क्वेश्चन है कि मंडला के किले में राजमहेश्वरी की स्थापना किसने कराई? तो किसने कराई? मंडला के किले में राजमहेश्वरी, राजेश्वरी, राज राजेश्वरी है, तो इसकी स्थापना किसने कराई थी? तो राजा नरेंद्र शाह। किसने? राजा नरेंद्र शाह आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि रायसेन किले का निर्माण किसने कराया था? उदयवर्मन, कीर्तिपाल, राजा राजवासंती या राजा अजयपाल? तो रायसेन के किले का निर्माण बताना है, तो यह किसने करवाया था? राजा राजवसंती आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर तीन। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि शेषशाही तालाब कहाँ स्थित है?
तो यह तालाब कहाँ पर स्थित है? तो यह तालाब बांधवगढ़ उद्यान उमरिया में स्थित है। विकल्प नंबर तीन आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा किला पत्थरों का नक्काशी के लिए प्रसिद्ध है? ओरछा का किला, मंडला का किला, ग्वालियर का किला या अजयगढ़ का किला जो कहाँ पर है? पन्ना में। तो क्या होगा राइट आंसर? राइट आंसर है आपका अजयगढ़ का किला पन्ना। अजयगढ़ का किला पन्ना आपका विकल्प नंबर चार राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि किस दुर्ग को किलों का रत्न कहा जाता है? मालवा का किला, काली कालिंजर का किला या दुर्ग, ग्वालियर का किला या गौड़ राजाओं का किला? राइट आंसर, तो राइट आंसर है ग्वालियर का किला। ग्वालियर का किला विकल्प नंबर तीन राइट आंसर होगा। किस दुर्ग को किलों का रत्न कहा जाता है? तो ग्वालियर का किला। अगला क्वेश्चन है कि किस किले के प्रवेश द्वार पर लिखा है कि न्याय मुकुट का हीरा है? किस किले के प्रवेश द्वार पर लिखा है कि न्याय मुकुट का हीरा है? असीरगढ़ का किला, ग्वालियर का किला, चंदेरी का किला, दतिया का किला। तो राइट आंसर है दतिया का किला। दतिया का किला विकल्प नंबर चार राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि चंद्रगुप्त द्वितीय की राजधानी कहाँ थी? चंद्रगुप्त द्वितीय की राजधानी कहाँ थी? सांची, उज्जैनी, महेश्वर या ओमकारेश्वर? तो राइट आंसर है आपका उज्जैनी। उज्जैनी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा विकल्प नंबर दो। चंद्रगुप्त द्वितीय की जो राजधानी कहाँ थी? तो उज्जैनी। अगला क्वेश्चन है अलाउद्दीन खिलजी ने किस किले का जीर्णोद्धार कराया था? तो वह कौन सा किला है? तो वह किला है मंदसौर का किला। विकल्प नंबर दो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मंदसौर का किला। अगला क्वेश्चन है कि ओमकारेश्वर की स्थापना किस राजा ने की थी? अशोक, राजा महिष्मत या बिंदुसार या राजा मुचकुंद? राइट आंसर है आपका राजा मुचकुंद, विकल्प नंबर चार राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि बाबर ने अपने विजय अभियान के अंतर्गत मध्य प्रदेश के किस स्थान पर अपना अधिकार नहीं किया था? ग्वालियर, चंदेरी, धार या भोपाल? बाबर ने अपने विजय अभियान के अंतर्गत मध्य प्रदेश के किस स्थान पर अपना अधिकार नहीं किया था? तो आपका राइट आंसर होगा भोपाल। भोपाल आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर चार। अगला क्वेश्चन है मौर्य वंश के बाद विदिशा पर किस वंश का शासन हुआ? शुंग, गुप्त या इक्ष्वाकु या हेनसोंग?
तो राइट आंसर है शुंग। शुंग आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि वास्तुकला संबंधी ग्रंथ समरांगन सूत्र के लेखक हैं, तो कौन है? तो इसके लेखक हैं राजा भोज। राजा भोज आपका राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर सा यहाँ पर सही आंसर है। खजुराहो किस वंश की राजधानी थी? तो यह क्वेश्चन फिर से पूछ लिया गया है, पहले हो गया है यह क्वेश्चन, तो चंदेल आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि मृत्युंजय कर्ण कर्ण की जन्मस्थली है, तो क्या है? मृत्युंजय कर्ण की जन्मस्थली बताना है, तो आपका राइट आंसर होगा कुतबार मुरैना आपका राइट आंसर होगा। क्या है आपका राइट आंसर? कुतबार मुरैना आसन नदी। अगला क्वेश्चन है कि महिष्मती कौन सी नदी के किनारे स्थित है? बेतवा नदी, महानदी, नर्मदा नदी या ताप्ती नदी? राइट आंसर है आपका नर्मदा नदी। विकल्प नंबर तीन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, नर्मदा नदी। अगला क्वेश्चन है कि परमार वंश ने मालवा का साम्राज्य स्थापित किया, तो जो परमार वंश ने मालवा का साम्राज्य स्थापित किया, तो आपका राइट आंसर है दस, आपका जो राइट आंसर है दस सौ से बारह सौ पचासी ईस्वी। अगला क्वेश्चन है कि सत्रह सौ बत्तीस ईस्वी में मालवा में देवास छोटी पांति में किस वंश की स्थापना हुई थी? तो कौन से वंश की स्थापना हुई थी? तो इसका राइट आंसर है जीवाजी वंश। जीवाजी वंश आपका राइट आंसर, विकल्प नंबर दो। चंदेरी किला का निर्माण किसने कराया था? जल्दी से बताइए। प्रतिहार नरेश कीर्तिपाल, राजा सूरज सेन या राजवसंती या राजा अजयपाल? तो राइट आंसर है राजा सूरज सेन। राजा सूरज सेन ने चंदेरी का जो किला है इसका क्या करवाया था? निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन है महारानी कमला देवी किस वंश की शासिका थी? महारानी कमला देवी यह थी गौड़ वंश। गौड़ विकल्प नंबर तीन यहाँ पर राइट आंसर होगा। मोहम्मद गौरी ने कब ग्वालियर पर आक्रमण कर उसे दिल्ली सल्तनत का हिस्सा बना लिया था? तो ग्यारह सौ पंचानवे ईस्वी में मोहम्मद गौरी ने ग्वालियर पर आक्रमण कर उस जो है दिल्ली सल्तनत का हिस्सा बना लिया था। कब? ग्यारह सौ पंचानवे ईस्वी में। शेरशाह ने शेरशाह ने मालवा पर अधिकार कर किसे वहां का सूबेदार नियुक्त किया था?
तो सुजात खां। सुजात खां आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर तीन, सुजात खां। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। यह वीडियो आपके लिए कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं और ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ें। टेलीग्राम ऐप में आपको सर्च करना है आईएएस स्टडी ट्रिक। यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो वीडियो बनाते हैं उसकी जो पीडीएफ फाइल होती है वह हम टेलीग्राम ग्रुप में आपके लिए उपलब्ध कर देते हैं। तो आप टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।